प्रेगनेंसी टाइम में किन महिलाओं को तरबूज का सेवन करने से बचना चाहिए? तरबूज एक ऐसा फल होता है जो पोषक तत्वों से भरपूर होने के साथ साथ इसमें पानी की बहुत अच्छी मात्रा होती है, जिसकी वजह से गर्मियों में हर कोई गर्भवती महिला को इसका सेवन करने की सलाह देता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Baby Care family पर। आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए अपनी वीडियो को हम फटाफट से शुरू करते हैं। गर्भावस्था एक ऐसी अवस्था है जिसमें हर एक महिला अलग-अलग होती है, वैसे ही उनकी प्रेगनेंसी भी अलग-अलग होती है। इसीलिए कुछ महिलाओं को गर्भावस्था के दौरान तरबूज का सेवन करने से बचना चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान डाइजेशनल डायबिटीज़ होने का खतरा सबसे ज़्यादा होता है और ये खतरा होता है आपको 20वें हफ्ते से लेके 24वें हफ्ते के बीच में। क्या आप जानते हैं अगर आपको डायबिटीज़ हो जाता है तो इससे शिशु को क्या-क्या खतरे हो सकते हैं? शिशु का वज़न ज़्यादा बढ़ सकता है, शिशु को डिलीवरी के बाद बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। हो सकता है जो हमारा बेबी है उसको पीलिया हो जाए, उसका जो वज़न है वो अचानक से पैदा होने के बाद कम हो जाए, बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है, साथ ही बच्चे को झटके आने की समस्या भी हो सकती है। इसी के साथ साथ अगर आपको शुगर है तो ये खतरा गर्भ में पल रहे शिशु पर भी होता है। आपके द्वारा शुगर की प्रॉब्लम बच्चे में भी जा सकती है, वो भी गर्भावस्था के दौरान ही। साथ ही अगर आपको डायबिटीज़ हो जाता है तो इसमें डरने और घबराने की ज़रूरत नहीं, आपको सिर्फ कुछ बातों पर ध्यान देना होता है। जैसे आपको डॉक्टर के पास रेगुलर चेकअप के लिए जाना चाहिए, डॉक्टर के द्वारा दी गई मेडिसिन्स को टाइम से लेना चाहिए, वो जो भी डाइट आपको बताएं वो आपको फॉलो करनी चाहिए। इसी के साथ आपको वॉक रेगुलर करनी है, आप एक्सरसाइज और योगा कीजिए। वॉक करने से, एक्सरसाइज करने से और योगा करने से जो हमारा शुगर लेवल है वो कंट्रोल होता है और ये आपको प्रेगनेंसी के दौरान बहुत अधिक हेल्प करेगा। साथ ही आपकी जो डाइट हो उसमें शुगर की मात्रा बहुत कम होनी चाहिए। आपको अपने खाने में शुगर नहीं मिलाना चाहिए, क्योंकि जो भी हम दिन भर में खाते हैं उन सारी चीज़ों में शुगर होता है। जैसे, जैसे हम कोई फ्रूट लेते हैं या कोई वेजिटेबल लेते हैं या कोई हम अनाज खा रहे हैं तो उनमें भी शुगर की मात्रा होती है। जो हमें, जो हमें नॉर्मल शुगर हमारी लाइफ में चाहिए होता है वो उनसे मिल जाता है। तो आप एक्स्ट्रा शुगर मत लीजिएगा। साथ ही आपको जो फल होते हैं वो रॉ खाने चाहिए, उनका जूस नहीं पीना चाहिए। इसी के साथ जो बाहर का पैकेट बंद फूड होता है या प्रोसेस्ड फूड होता है उसको भी आपको नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप कोई भी बाहर का पैकेट बंद फूड या प्रोसेस्ड फूड लेते हैं तो उसमें जो शुगर की मात्रा होती है वो बहुत अधिक होती है, जो आपके लिए प्रेगनेंसी के दौरान सही नहीं होती है और ना ही आपके शिशु के लिए होती है। इसी के साथ जो बाहर का पैकेट बंद जूस होता है वो भी आपको नहीं लेना, क्योंकि जो पैकेट बंद जूस होता है उसमें भी शुगर की जो मात्रा होती है वो बहुत अधिक होती है। इसलिए आपको ना फ्रूट्स का जूस लेना है, ना पैकेट बंद जूस लेना है, आपको रॉ फ्रूट्स खाने हैं। इसी के साथ चॉकलेट्स और बाहर का केक, पेस्ट्री या बिस्किट्स, इनको भी आपको अवॉइड करना चाहिए। अब बात करते हैं कि आपको तरबूज क्यों नहीं खाना चाहिए, क्योंकि तरबूज में तो पानी की अधिक मात्रा होती है, साथ ही उसमें तो विटामिन्स होते हैं। तरबूज में विटामिन्स और पानी की अधिक मात्रा होने के साथ साथ उसमें शुगर की मात्रा बहुत अधिक होती है। जब भी आपने तरबूज खाया होगा तो देखा होगा वो बहुत अधिक मीठा होता है, साथ ही उसमें पानी बहुत अच्छा होता है। इसीलिए अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम है तो आपको तरबूज खाना अवॉइड करना चाहिए। इसी के साथ अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम नहीं है तो भी आपको जो तरबूज है वो कम मात्रा में खाना चाहिए। गर्भावस्था के दौरान कोई भी चीज़ अगर आप लिमिट में खाते हैं तो उसका फ़ायदा आपको मिलता है और आपके शिशु को भी मिलता है। मगर जब आप कोई भी चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा खा लेंगे तो उस चीज़ का नुकसान आपको भी होगा और आपके घर में पल रहे शिशु को भी होगा। कोई भी पोषक तत्वों से भरपूर भोजन आपको ज़रूरत से ज़्यादा नहीं लेना है, एक लिमिट में ही लेना है ताकि उसका फ़ायदा आपको मिले, उसका नुकसान आपको ना मिले। गर्भावस्था के दौरान शिशु को लेवल वन शुगर होने का खतरा होता है, इसीलिए कहा जाता है अगर आपको शुगर हो गया है गर्भावस्था के दौरान तो अपना विशेष ध्यान रखिए ताकि शिशु तक ये चीज़ ना पहुंचे। आपको प्रेगनेंसी के दौरान नियमित डॉक्टर के पास जाना है, डॉक्टर के द्वारा दी गई मेडिसिन और डाइट फॉलो करनी है, डरना नहीं, घबराना नहीं है, वॉक करनी है और अपनी डाइट पे ध्यान रखना है। हो सके जितना ज़्यादा हो सके आपको पोषक तत्वों से भरपूर भोजन ही लेना चाहिए। आशा करती हूँ हमारी इस वीडियो से आपको मदद ज़रूर मिली होगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी भेजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। इससे जुड़े कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा। अगर आप Facebook पर और यूट्यूब पे हमें पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमें फॉलो या सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको प्रेगनेंसी से जुड़ी हुई ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलती रहें। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।